UP Police के कुछ पॉइंट्स पर कि भाई परीक्षा का कार्यक्रम निर्धारित हो चुका है पूरी तरह से। अगर कोई ऐसे डाउट में है कि 17 और 18 को नहीं हो सकता एग्जाम, तो वो या तो बिल्कुल अनजान है या बिल्कुल पागल है, ठीक है। तो अब उस तरह से अगर कोई अपने दिमाग में ना लाए। 10 फरवरी को एडमिट कार्ड, ये बिल्कुल आज न्यूज़पेपर में आ चुका है कि 10 फरवरी को आपके एडमिट कार्ड जारी होने वाले हैं और ये आ ही जाएंगे क्योंकि भर्ती बोर्ड ने हर काम बहुत ही समय से और सटीकता से किया है। इसमें कोई शक नहीं है हमें कि 10 फरवरी को एडमिट कार्ड आएंगे या नहीं आएंगे। शाम तक, शाम होते होते 100% आ जाएंगे और जिस हिसाब से, जिस स्पीड से भर्ती बोर्ड चल रहा है, हो सकता है सुबह में भी आ जाएं। मॉक टेस्ट का जो रोल है वो अंतिम समय में कितना बड़ा हो जाता है। बच्चे, अंतिम समय में मॉक टेस्ट हमें दो काम कर सकता है, या तो मोटिवेट कर सकता है या हो सकता है डिमोटिवेट कर दे। तो मॉक टेस्ट अंतिम समय तक देना या बिल्कुल लास्ट दिन तक देना, ये मैं बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं समझता, क्योंकि मॉक टेस्ट आपने अब तक बहुत दिए हैं। संडे का इस बार भी दे लीजिए। उसके बाद आप हर रोज दिन में दो दो, ऐसे बच्चे डिमांड कर रहे हैं कि सर दिन में दो दो मॉक टेस्ट लगा दो, एक एक दिन छोड़ छोड़ करके दे दो। नहीं, अब उसका बहुत अर्थ नहीं है बच्चों। आपको मिनी मॉक दिए हैं तो वो सबसे बड़ी समझदारी है, उसको अगर आप सब्जेक्ट वाइज कर रहे हैं तो वो बेस्ट है। और मॉक टेस्ट का अब बहुत ज़्यादा चक्कर मत पालो, बस अब देखो कि अपनी रिवीजन में कौन-कौन सी चीज़ें छूटी हुई हैं जिनको मैं पढ़ना चाहता था और जो UP Police के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती हैं उनको। और जो चीज़ आपने पढ़ रखी है, रिवाइज नहीं हुई है, तो वो आपके लिए खतरा पैदा करेगी। तो आपका जो पहला उद्देश्य है वो ये होना चाहिए कि मेरी चीज़ें रिवाइज हो जाएं, नई चीज़ें अब मत सीखिए। कोई ये कहता हो कि ये चैप्टर जिसने नहीं पढ़ा है इससे 5 नंबर फंस जाएंगे, इसको पढ़ लीजिए, बिल्कुल भी मत पढ़ना। अगर आप नया पढ़ोगे, नया अगर 4 नंबर के लिए जाना चाहोगे तो हो सकता है पुराने 10 नंबर को खो दो। तो बेहतर होगा कि आप पुरानी चीज़ों को रिवाइज करो, अब नया पढ़ने का समय खत्म हो चुका है।